दोस्तों नमस्कार, मैं एपी सर आप सभी का learning by AP sir YouTube channel में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल की कटाप की चर्चा पर चर्चा करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर कटाप इतनी रहेगी तो क्यों रहेगी। सबसे पहले अगर हम कुछ अन्य पॉइंट पे ध्यान दें कि जो लेखपाल की कटाफ है इसको कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो प्रभावित करेंगे, तो नंबर एक यूपीएसआई और एएसआई की जो vacancy फाइनल होनी है, अगर लेखपाल के रिजल्ट आने के पहले ये फाइनल हो जाती है तो ये प्रभावित करेगी। दूसरा रेलवे एनटीपीसी, तीसरा लोअर पीसीएस जिसकी 600 प्लस vacancy थी, अगला टीजीटी पीजीटी जो अभी चल रहा, फॉर्म भरा जा चुका है, एग्जाम होने वाला है, वो भी इस लेखपाल की कटाप को प्रभावित करेगा। इसके अलावा जूनियर असिस्टेंट 2019 का जो फाइनल रिजल्ट आना है, अगर इसमें किसी को होम सिटी मिल गया, होम डिस्ट्रिक्ट मिल गया तो शायद ही लेखपाल को ज्वाइन करे, कुछ लोग ज्वाइन भी करेंगे लेकिन ये भी प्रभावित करेगा। इसके अलावा हाई कोर्ट का आर ओ ए आर ओ, तो इतने मेजर फैक्टर हैं जो लेखपाल की कटाप को प्रभावित करेंगे। अगर बात करें कि अगर इन सारे कारकों को हटा दिया जाए, मान लेते लेखपाल का अगले महीने ही रिजल्ट आ गया, तब कटाप कितनी रहेगी? अगर ये जितने यहाँ पर आपको एग्जाम जो रनिंग हैं ये लेखपाल के रिजल्ट आने के पहले फाइनल हो जाते हैं, तब कटाप कितनी रहेगी, दोनों पे यहाँ बात करेंगे। कुछ हमने पिछली जो कटाप पीसेस को लेकर के बताया है पाँच छः सालों से, जो अपने चैनल पे हमसे जुड़े होंगे उनको और ज़्यादा विश्वास होगा कि जितनी कटाप बताई जाती लगभग उसी के आस आसपास रहती। यूपी ट्रिपल एस सी के अंतर्गत जो लोअर पीसीएस की कटाफ हुई थी, मेंस हुआ था, उसके संदर्भ में हमने कटाफ बताया था, expected cut off, ये फाइनल कटाफ हमने बताया था। ये तो डीवी के लिए भी आ, उसकी भी बात करेंगे कितनी गई है। और इस उस समय भी कई लोगों ने कई निगेटिव कमेंट किए थे कि इतनी ज़्यादा कट ऑफ कैसे जा सकती है, लेकिन जो वास्तविकता थी जित वो कट ऑफ तो उतनी ही जाएगी। अब दिक्कत क्या होती, जिसके नंबर कम होते हैं उसको लगता है कि कम कट ऑफ बताई जाए तो ज़्यादा, तो जा कर के ज़्यादा अगर जितने नंबर आ रहे हैं उससे ज़्यादा कट ऑफ बता दी जाए तो कमेंट में जा कर के उल्टा सीधा कमेंट करता है। लेकिन आप स्वतंत्र हैं, कर सकते हैं कमेंट, हमारा तो कमेंट हमेशा के लिए ओपन रहता है। लेकिन जब ऑफिशियल कट ऑफ आती है तो और आपको यानी विश्वास हो जाता है कि हमारे नंबर या आप सबके नंबर कम होने से कट ऑफ निर्धारित नहीं होती, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनके नंबर अच्छे आते हैं। तो इसमें हमने कट ऑफ जनरल की 308 से 310 बताया था, ओबीसी के 299 से 301 बताया था, एससी के दो सौ पचासी दो सौ सत्तासी बताया था, एसटी के दो सौ बानवे दो सौ चौरानवे बताया था। अब यहाँ आप कहें कि एसटी की ज़्यादा क्यों बताए थे, उसका रीज़न था क्योंकि एसटी की सीटें बहुत कम थी। दूसरा, महिला की दो सौ चौरासी से दो सौ छियासी बताया था। इसमें काफ़ी लोगों ने इसमें देखा भी है, इस वीडियो को देखा भी था और कई कमेंट भी, निगेटिव कमेंट भी किए गए थे कि आपको कमेंट का कोई भी वो कट ऑफ का कोई भी सेंस नहीं है, तो लोग भूलते रहते हैं उससे क्या होता। लेकिन जो ऑफिशियल कट ऑफ आई उसकी यहाँ पर शायद आ, आ, ये पेज लिए थे, शायद छूट गया है, कोई नहीं, ऐसे हम बता देते हैं। अभी जो डीवी के लिए कट ऑफ गई है दो सौ निन्यानवे नंबर गई है। जनरल और ओबीसी दोनों दो सौ निन्यानवे नंबर कट ऑफ गई थी। आप यहाँ जनरल की जो फाइनल कट ऑफ 308 से 10 लिखी है, आप पाएंगे कि फाइनल जब रिजल्ट आएगा तो कट ऑफ इसी के आसपास रहेगी, इसी के बराबर, यानी ओबीसी की भी रहेगी। दो चार नंबर आप कम कर लीजिए, यानी इतनी ही कट ऑफ फाइनल। अभी अभी तो डीबी हुआ है, जब अभी दो गुना से भी ज़्यादा बच्चे हैं, लेकिन फाइनल जब आएगा तो कट ऑफ अभी ये और इंक्रीज होगी। तो ये आपकी कुछ कट ऑफ इसमें पीछे की रही हैं। अब बात करते हैं लेखपाल की। लेखपाल की अब कट ऑफ पे आते हैं कि लेखपाल की कितनी कट ऑफ रहेगी। ये कट ऑफ जो यहाँ बताई जा रही है कि अगर आज रिजल्ट आ जाए, ये तब की कट ऑफ है कि इतनी कट ऑफ रहेगी। कोई मान लेते हैं कि लेखपाल का आज ही रिजल्ट दे दिया गया, तब जनरल की कट ऑफ जो रहेगी ये अठहत्तर से अस्सी नंबर, अठहत्तर से अस्सी नंबर रहेगी, क्योंकि सौ क्वेश्चन हुए थे, सौ नंबर का पेपर था, माइनस वाइनस हटा के जिनके अठहत्तर से अस्सी नंबर जनरल में हैं ये डीवी के लिए क्वालिफाई करेंगे। उसके बाद ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ सतहत्तर से उन्यासी रहेगी, एससी की कट ऑफ बहत्तर से चौहत्तर रहेगी और एसटी की कट ऑफ पैंसठ से सड़सठ रहेगी। अब चूंकि यहाँ सीटें इधर देख लीजिए, आप कई लोग कहेंगे कि इसमें आपने महिला का नहीं लिखा, तो महिला जिस कैटेगरी में आती हैं उसका जो रिजर्वेशन का प्रोसेस है उस हिसाब से उनको काउंट किया जाएगा। तो जनरल की वैकेंसी बत्तीस सौ इकहत्तर, एस सी की वैकेंसी सोलह सौ नब्बे, एस टी की एक सौ बावन, ओ बी सी की इक्कीस सौ चौहत्तर और ई डब्ल्यू एस की जो वैकेंसी है ये सात सौ अट्ठानवे, टोटल आठ हज़ार पचासी ये वैकेंसी थी। तो ये कट ऑफ अगर आज रिजल्ट आ जाए तो ये रहेगी। अब आप कहेंगे अगर जो पीछे की हमने वैकेंसी बताई ये क्लियर हो जाती हैं, लेखपाल के रिजल्ट आने के पहले। और ये उम्मीद भी की जा रही है कि लेखपाल रिजल्ट आने के पहले मोस्टली जो पोस्ट हमने ऊपर दर्शाया है उनका फाइनल हो जाएगा। अगर वो फाइनल हो जाता है तो कट ऑफ कितना नीचे जाएगी, तो हर कैटेगरी में दो नंबर आप एक नंबर ही कम करिए, यानी एक कम कर सकते, एक से दो नंबर ये कट ऑफ कम जाएगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता है। एक या दो नंबर, मैक्सिमम दो नंबर, नहीं तो एक नंबर कट ऑफ कम जाएगी। तो एक कट ऑफ इसी के बीच ही रहेगी। अब यहाँ कोई भी उल्टा सीधा कमेंट बॉक्स में कमेंट मत करिएगा, आप ऑफिशियल का वेट करिए, जब तक रिजल्ट ना आ जाए तब तक तब आप उसमें जा कर के कमेंट करिए कि हाँ आप इतनी बताए। अब हो सकता है आप कई लोग कहेंगे कि चीटिंग इतनी हुई और बहुत जगह दो यानी अव्यवस्था भी थी और बच्चे पूछ पूछ के भी पेपर कर रहे थे। तो हाँ, ये आपका यूपी ट्रिपल एस सी के जितने एग्ज़ाम होते हैं मोस्टली यही सब कंडीशन है, कमियां हैं, उसमें सुधार होना चाहिए। लेकिन आ, जिस तरीके का पेपर था और पेपर का जो लेवल था, और कई लोग कहते पेपर बहुत आसान आया, लेकिन एक बात याद रखिए, पेपर आसान आता है तभी गलतियां भी ज़्यादा होती हैं, क्योंकि आपको लगता सब आ रहा वो और कॉन्फिडेंस में पाँच छः क्वेश्चन सबके निपट जाते हैं और आप खुद जो पेपर दिए होंगे वो अनुभव इस बात का किए होंगे कि आसान पेपर में गलतियां होने के चांसेस ज़्यादा हो जाती हैं। कठिन है तो कठिन में तो पता ही नहीं होता कि हमको आ ही नहीं रहा, लेकिन आसान में होता है कि हमको सब आ ही रहा और जल्दी जल्दी क्वेश्चन भी हम रीड नहीं करते हैं, गलत टिक मार देते हैं। कई लोग ऐसे इस बार भी गलती किए होंगे कि जल्दबाजी में क्वेश्चन, और कई क्वेश्चन हमने पूरा पेपर का एनालिसिस किया और उसमें पाया कि कुछ क्वेश्चन ट्रिकी टाइप के थे। जैसे बहुत सारे लोग अभी भी उम्मीद बना बैठे होंगे कि इस इस क्वेश्चन का आंसर तो बदलेगा ही। अब आयोग की देखने का होगा कि कौन कौन से क्वेश्चन का आंसर बदलता है, चेंज करता है, उसका भी प्रभाव कट ऑफ पे बिल्कुल होगा। कई लोगों का अस्सी पे नहीं होगा और कई लोगों का अठहत्तर पे हो जाएगा। तो उसका एक ही है कि आंसर चेंज हुआ तो नीचे आ जाएंगे या डिलीट हुआ तो कॉमन नंबर मिल जाएंगे। तो ये कट ऑफ रहने वाली है। अब मान लेते हैं कि कुछ लोग कहेंगे कि नब्बे पंचानबे, अब एक आध परसेंट लोगों के नंबर इतने आते हैं और कई लोग क्या करते हैं कि अपने जो अभी भी वो मान के बैठे हैं कि आंसर बदलेगा हमारा सही हो जाएगा, उसको काउंट करके भी नंबर बताते हैं कि हमारे पचासी या नब्बे बन रहे हैं। रियलिटी कोई नहीं बताता है जब तक कि रिजल्ट नहीं आ जाता। बाकी आप जो वर्चुअल दुनिया है उसमें लोग कितने नंबर लिखते हैं आ, उस पर मत जाइए, <laughs> वो हर एक एग्ज़ाम में होता है।
कि लोग के अस्सी हो रहे होंगे तो नब्बे बानबे, और दूसरी बात वहाँ वोटिंग वो पार्टिसिपेट करते हैं जो रियल में एग्ज़ाम जिनका बहुत अच्छा नहीं होता है, तो उसी में खींच निकालते रहते अपना बानबे तिरानबे लिख देते हैं, तो लिखने में क्या जाता है, कौन वहाँ पैसा लगता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। यूपी ट्रिपल एस सी की जो अभी तक जितनी भी वैकेंसी फाइनल हुई, लोअर आप ले लीजिए छः सौ बत्तीस शायद पोस्ट थी या छः सौ बहत्तर ऐसे हाँ मान लेते हैं जितनी पोस्ट थी, तो इसके लिए कटाप कितनी गई दो सौ निन्यानबे। अभी आप इसको निकालोगे तो पचहत्तर परसेंट से क्या है, यानी पचहत्तर परसेंट के आसपास है, जबकि इतनी वैकेंसी गई। यहाँ पर भी वन फोर्थ माइनस मार्किंग थी। पेपर लगभग मैथ हिंदी सब कुछ इसी जो लोअर पीसेस के लेवल का था उसी लेवल का, यानी किसका पेपर था ये लेखपाल का, बल्कि लेखपाल के कुछ मैथ के क्वेश्चन इससे भी लोअर से भी कठिन थे, कुछ हिंदी के क्वेश्चन लोअर से भी इसमें क्या थे लेखपाल में कठिन थे। जो ग्रामीण विकास आया लोअर से कठिन था। तो ये आप नहीं कह सकते कि पेपर आपका लेखपाल का बहुत आसान था। जब हम कह रहे हैं तो आप सोच, बहुत सोच समझ के बोल रहे होंगे। हाँ, कुछ सेक्शन आसान था, कुछ विशेष सेक्शन आसान होने से पूरा पेपर आसान नहीं हो जाता है। तो इसमें पचहत्तर परसेंट के आसपास क्या गई थी कटाव, यानी पचहत्तर परसेंट से कम ही कटाव है। फाइनल जाएगी तो ये अठहत्तर परसेंट तक पहुंच जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, जबकि पोस्ट कितनी है छः सौ बत्तीस है, छः सौ बत्तीस पोस्ट थी। अब इसमें कितनी आठ हज़ार पचासी पोस्ट हैं। अब आप मान लेते हैं कि इसमें कुछ लोग चीटिंग पीटिंग करके दो हज़ार सीटें भी आ, ऐसे चीटिंग से भी हो गई, छः हज़ार सीटें अगर सुरक्षित हैं तब भी कटाव यही जो यहाँ आपके सामने लिखी हुई है ये जाने वाली है, यही कटाव रहेगी। बाकी आ, जो ज़्यादातर लोग जो आप आ, सुन रहे होंगे कि इतने नंबर ला रहे हैं इतने, तो वो सब वर्चुअल की दुनिया आपको पहले भी बताया, उस पर विश्वास मत करिए। फाइनल जब कट ऑफ आएगी तो आप देखेंगे इसी के आसपास कट ऑफ रहेगी। ये फाइनल, ये आपका डीबी के लिए कट ऑफ है, डीबी के लिए आप कहेंगे फाइनल कितनी जाएगी, तो फाइनल में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, एक, एक नंबर का अंतर आएगा। हर सेक्शन में एक नंबर ज़्यादा कर लीजिए, क्योंकि पॉइंटों में बहुत ज़्यादा क्या होगा, अब जैसे ही हम तनिक ऊपर की ओर जाते हैं या नीचे उतरते हैं पॉइंट में बहुत ज़्यादा अंतर आ जाता है। तो एक या दो, एक या दो नंबर का अंतर ही आएगा, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। आप ये आप जब फाइनल मेरिट आएगी तो खुद आप इसको देख लेंगे। अब दूसरा कि अगर वो वैकेंसी जो हमने U P S I, T G T, P G T final हो जाती है तो जाहिर सी बात है दो नंबर घटा लीजिए, जहाँ अठहत्तर उसको छिहत्तर कर लीजिए, यानी कुल मिलाकर के कट ऑफ यही रहने वाली है। हर सेक्शन में अगर पिछली वैकेंसी फाइनल हो जाती है तो दो नंबर घटा लेना है, बाकी तो नहीं हाँ आज रिजल्ट आ जाए तो ये कट ऑफ रहेगी। हो सकता है कि हम गलत भी हो सकते हैं, क्योंकि एक्सपेक्ट यहाँ एक्सपेक्ट कट ऑफ बताए बता रहे हैं, और लेकिन अभी तक का जो हमारा एनालिसिस है, ऑब्जर्वेशन है, उसके आधार पे आपको ये कुछ कट ऑफ बताने की कोशिश की। तो जो इसके बीच में आ रहे हैं अपने आप को ये मान के चलें उनका सिलेक्शन हो जाएगा। बहुत ज़्यादा अब पैनिक या इधर उधर परेशान ना हो कि कई लोगों का आप देखेंगे कि पचासी अभी भी कट ऑफ बता रहे हैं, कुछ लोग तो नब्बे भी बता रहे हैं। तो सबकी अपनी अपनी स्वतंत्रता है। अब यूट्यूब का ज़माना है, कोई कुछ भी आकर के कट ऑफ बताने लग जाता है, लेकिन बताने से क्या होता है। ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आगे हम आप लोगों के लिए जो पीईटी होने वाला उसके फुल टेस्ट और करंट अफेयर्स के वीडियो बहुत जल्द लाएंगे। तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।